आपका स्वागत है हमारे YouTube channel technologic information में। हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप लोग? आज हम आपको बताएंगे फेसबुक आईडी पर एक ऑनलाइन दुकान कैसे खोल सकते हैं, हाँ, या अपने प्रोडक्ट को सेल कैसे कर सकते हैं फेसबुक पर, फेसबुक पेज पर दुकान कैसे बनाएं, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं किस तरह का पेज बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर तीन पेज बना रखे हैं, जिसमें से दो तो मेरी शॉपिंग स्टोर पेज है, यानी कि ये एक दुकान है, इस पर सामान अपलोड किए गए हैं। मैं आपको अपनी शॉप दिखा देता हूँ, आप भी इस तरह की शॉप क्रिएट कर सकते हैं। ऊपर शॉप पर क्लिक कीजिए। ये मैंने यहाँ पर पाँच छः प्रोडक्ट ऐड किए हैं, आप भी इस तरह से प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। मैं आपको एक प्रोडक्ट ओपन करके दिखाता हूँ। आप जिस तरह ई कॉमर्स साइट या एप्लीकेशन पर प्रोडक्ट को देखते हैं और उसकी फुल डिटेल पढ़ते हैं, उसी तरह यहाँ पर भी प्रोडक्ट देख सकते हैं और उसकी फुल डिटेल पढ़ सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए और नीचे ब्लू कलर में चेकआउट ऑन वेबसाइट पर क्लिक करके इसे विजिट भी कर सकते हो या ख़रीद भी सकते हो। चलिए जानते हैं फेसबुक पर इस तरह का पेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं, जो एक पूरी तरह से दुकान है। अभी हम पेज you manage पर है। लेफ़्ट साइड में क्रिएट न्यू पेज, इस पर क्लिक कीजिए। ये आपके सामने न्यू पेज क्रिएट होने की प्रोसेसिंग आ चुकी है। टॉप पर देखिए क्रिएट ए पेज, आपको यहाँ पर अपने पेज की इंफॉर्मेशन डालनी है। यहाँ पर आपको अपने पेज का नाम डालना है, जो भी आप अपने शॉप का नाम रखना चाहते हो वो डाल दो यहाँ पर। मैं अपनी शॉप का नेम रख देता हूँ स्टोर। जैसे आप अपने पेज का नाम टाइप करते जाओगे, आपके पेज के लोगों के सामने वो नेम शो होता रहेगा। यहाँ पर आपको अपने पेज की कैटेगरी डालनी है, यानी कि आपकी स्टोर किस प्रकार की है, इलेक्ट्रॉनिक या क्लोथिंग, इस तरह की आप कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो। आप चाहो जितनी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो, पर आपके स्टोर के नेम के नीचे सिर्फ एक ही कैटेगरी शो करेगी, बाकी आपके इंफॉर्मेशन में शो करेगी। यहाँ पर आपको अपने पेज और स्टोर का एक सुंदर सा डिस्क्रिप्शन सोचकर लिख देना है और नीचे से क्रिएट पेज पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पेज क्रिएट होने की प्रोसेसिंग चल रही है। हमारा फेसबुक स्टोर क्रिएट हो चुका है। अब हमें इसका लोगो और बैकग्राउंड पिक्चर सेलेक्ट करनी है।
ऐड प्रोफाइल पिक्चर, यहाँ से हमें अपने स्टोर का लोगो सेलेक्ट करना है जो यहाँ पर शो होगा। ऐड कवर फोटो, यहाँ से बैकग्राउंड पिक्चर सेलेक्ट करनी है। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद नीचे से सेव कीजिए। ये हमारा Facebook Store क्रिएट हो चुका है। मैं आपको पेज थोड़ा सा दिखा देता हूँ किस तरह का पेज क्रिएट हुआ है। अभी हम इसकी थोड़ी सी सेटिंग करेंगे और इसकी थीम भी चेंज करेंगे। अब हम इसकी एडिटिंग करते हैं, यानी कि इसकी थीम चेंज करते हैं। थीम चेंज करने के लिए ऊपर मोर पर क्लिक कीजिए। एंड में एडिट टूल्स, इस पर क्लिक कीजिए। एडिट टूल्स में आपको टॉप पर टेम्पल्स, क्रिएट टेम्पल्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसके जस्ट सामने एडिट है, उस पर क्लिक कीजिए। आपको यहाँ पर काफ़ी सारी कैटेगरी की थीम्स मिल जाएगी। इन थीमों में शॉपिंग नेम की एक थीम है, आप उस पर क्लिक कीजिए। आप यहाँ से देख सकते हो इस थीम के टूल्स कहाँ कहाँ पर है। इस थीम को अप्लाई करने के लिए नीचे राइट साइड में अप्लाई टेम्पल्स पर क्लिक कीजिए। ये हमारी थीम अप्लाई हो चुकी है। थीम अप्लाई होने के बाद बैक कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि इस शॉप पर प्रोडक्ट कैसे अपलोड करते हैं या Sellकरे हैं। आशा करता हूं कि आपको यह सारी प्रोसेसिंग समझ में आई होगी और वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो चलिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।